नमस्कार दोस्तों, kanchankirasoi में आप सभी का स्वागत है। आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने जीवन में एकदम खुश होंगे। तो आज मैं अपने रसोई में बनाने वाली हूँ SahjanKiSabji, मुनगा की सब्जी भी इसे कह सकते हैं। तो देखिए, सभी मुनगा को मैं छोटा छोटा टुकड़े में कट कर ली हूँ और इसका इस तरीके से छिलका उतार लेती हूँ। सभी मुनगे से छिलका उतार ली हूँ। आप सभी देख सकते हैं इतना छिलका निकल गया है। सभी मुनगा को अच्छी तरह साफ पानी से धो ली हूँ और इसे गैस पर उबलने के लिए कढ़ाई में बैठा देती हूँ। पाँच मिनट के लिए इसे उबालेंगे ढककर। मुनगा उबल गया है, अब पानी से अलग कर लेती हूँ मुनगा को। देख सकते हैं पानी से अलग कर ली हूँ। इतना ही उबालना है। अब कढ़ाई गर्म होने के लिए गैस पर बैठा दी हूँ इसे फ्राई करने के लिए। और इसमें डालेंगे सरसों तेल, थोड़ा सा जीरा और चारों तरफ तेल के फैला लेंगे इस तरीके से। और इसमें मुनगा डालकर अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। इधर मुनगा फ्राई हो रहा है तब तक आलू को कट कर लेंगे। आलू और मुनगा के सब्जी बनाएंगे। देख सकते हैं इतना बड़ा बड़ा शेप में आलू को कट कर लेंगे। पाँच छः आलू हैं। और तड़के में डालने के लिए इधर दो तेज पत्ता रख ली हूँ, तीन चार लहसुन की कलियाँ, आधा लाल मिर्च और दो बड़े प्याज हैं, छः सात हरे मिर्च हैं, इसे कट कर ली हूँ। और टमाटर हैं दो बड़े। मसाला में है दो लाल मिर्च, दालचीनी, बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, दो लौंग, जावित्री, धनिया और लहसुन की कलियाँ, मरीच, जीरा और एक चम्मच हल्दी पाउडर। सभी को जार में डालकर पीस लेती हूँ। मसाला पिसा गया है। अब इसी जार में टमाटर डालकर प्यूरी बना लेती हूँ। टमाटर के प्यूरी भी बन गया है। और देखिए इधर मुनगा भी फ्राई हो गया है। गांव के लोग इसे मुनगा कहते हैं और सहजन भी कहते हैं। तो सहजन फ्राई हो गया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। देख सकते हैं सहजन को मैं दूसरे प्लेट में निकाल ली हूँ। सहजन फ्राई किए थे उसी तेल में अब आलू और मसाला भून लेंगे। इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और तेज़पत्ता, साथ में कटे हुए हरे मिर्च और कटे हुए लहसुन।
तड़का फ्राई हो गया, इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज और प्याज को अच्छी तरह से भून लेंगे। और आप सभी अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन दबाना ना भूलें ताकि जब भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप सभी के पास नोटिफिकेशन मिले। प्याज भुना गया है, इसमें डाल लेंगे आलू को और इसे लाल एकदम भुनेंगे। आलू और SahjanKiSabji इस तरीके से बनाइएगा तो बहुत टेस्टी बनता है। आलू भुना गया है और थोड़ा भुनेंगे। देखिए एकदम लाल भुना गया है। अब इसमें डालेंगे मसाला जो पीस कर रखी थी। दो मिनट के लिए इसे भुनेंगे। मसाला भुना गया है। अब इसमें टमाटर का प्यूरी डालकर भी भून लेंगे। साथ में स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। दो मिनट मसाला भुना गया है। इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच और फिर से इसे ढककर भून लेंगे। दो मिनट बाद आप सभी देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया हुआ है सब्जी में। अब मैं इसमें डालूंगी मीट मसाला आधा चम्मच और साथ में गरम मसाला ये भी आधा चम्मच। गोल्डी का गरम मसाला है। और दो मिनट के लिए इसे भी भून लेंगे। सहजन के सब्जी तो सभी लोग बनाते हैं, पर इस तरीके से एक बार बनाकर ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी बनता है। आप सभी देख सकते हैं मसाला भुना गया है कितना अच्छा। अब इसमें डालेंगे भुने हुए सहजन को और मसाले के साथ भी इसे भून लेंगे। दो मिनट के लिए इसे भूनेंगे ताकि अच्छी तरह इसमें भी मसाला भुना जाए। फिर से इसे ढक देती हूँ।
सब्जी भुना गया है, अब इसमें ग्रेवी के लिए डालेंगे पानी। ग्रेवी अपने अनुसार रख सकते हैं, पतला या गाढ़ा। चावल के साथ खाना है तो थोड़ा मैं पतला ही ग्रेवी रखूँगी। और इसे 10 मिनट के लिए ढककर पकाऊँगी। 10 मिनट बाद आप सभी देख सकते हैं कितना अच्छा सब्जी मेरा पक कर तैयार हो गया है और इसमें कितना अच्छा कलर आया हुआ है। आप सभी को चेक करके दिखाती हूँ कि आलू पका हुआ है कि नहीं। देखिए आलू पक गया है और सहजन भी पका है कि नहीं आप सभी को दिखाती हूँ। देख सकते हैं कितना अच्छा पक गया है। और आप सभी ग्रेवी भी देख सकते हैं कितना अच्छा ग्रेवी है, ना ज़्यादा गाढ़ा है और ना ज़्यादा पतला, तो ऐसा ही ग्रेवी रखेंगे। आप सभी को प्लेट में निकाल कर दिखाती हूँ। देख सकते हैं आप सभी कितना अच्छा सब्जी मेरा बना हुआ है। सहजन को छिलका हटाकर और उबाल कर बनाइएगा तो बहुत टेस्टी सब्जी बनता है। तो इस तरीके से आप सभी बनाइएगा। और ये मेरा recipe आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा। और आप सभी सहजन के किन किन नामों से जानते हैं ये भी बताइएगा। हम लोग तो इसे मुनगा और सहजन के नाम से जानते हैं। तो थाली लगा ली हूँ, चावल और आलू मुनगा की सब्जी साथ में रोटी। और आप सभी को पूरा वीडियो देखने के लिए thank you. फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।